माफिया Atiq Ahmed के बेटे असद अहमद का आज प्रयागराज में अंतिम संस्कार किया जाएगा। बेटे की मौत से माफिया अतीक बुरी तरह से टूट गया है। वो आखिरी बार बेटे को देखना चाहता है। बेटे के जनाजे में शामिल होने के लिए उसने जिला अदालत में अर्जी दी है, जिस पर आज सुनवाई होनी है। हालांकि अतीक बेटे के जनाजे में शामिल हो पाता है या नहीं, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। कोर्ट के फैसले पर निर्भर करेगा उसे अनुमति मिलती है या नहीं। अतीक ने पिता के रूप में असद के जनाजे में शामिल होने के लिए अर्जी दी है। अर्जी में कुछ घंटों की पैरोल दिए जाने की मांग की गई है या फिर पुलिस कस्टडी में कब्रिस्तान तक जाने की इजाज़त दिए जाने की मांग की गई है। कोर्ट अगर अनुमति देगी तभी माफिया Atiq Ahmed बेटे असद के जनाजे में शामिल हो पाएगा। अतीक के वकीलों ने बताया कि 14 अप्रैल को अवकाश होने की वजह से बेंच को इस मामले में सुनवाई का अधिकार नहीं था, इसलिए आज इस पर सुनवाई होगी। वकीलों की ओर से बताया गया कि जब अतीक के पिता फिरोज अहमद की मौत हुई थी, उस समय भी अतीक जेल में ही बंद था और उन्हें पिता के जनाजे में शामिल होने के लिए अनुमति दी गई थी। माना जा रहा है कि असद के शव को देखने के लिए Atiq Ahmed की पत्नी शाइस्ता परवीन भी पहुंच सकती है। शाइस्ता वेश बदलकर जनाजे में शामिल हो सकती है। पुलिस ने शाइस्ता की गिरफ्तारी के लिए तैयारी कर ली है। उस पर नजर रखने के लिए महिला पुलिसकर्मियों को सादा वर्दी में तैनात करने की तैयारी है। शाइस्ता पर 50,000 रुपये का इनाम है। बता दें कि असद और शूटर गुलाम का शव झांसी से प्रयागराज पहुंच गया है। कड़ी सुरक्षा के बीच दोनों के शव को प्रयागराज लाया गया है। असद का शव लाने के लिए परिजन और अधिवक्ता झांसी गए हुए थे। असद और गुलाम का शव देर रात प्रयागराज पहुंचा। असद के शव को आज अतीक के पुश्तैनी घर के आगे कसारी मसारी के कब्रिस्तान और गुलाम को तेलियरगंज की कब्रिस्तान में भारी सुरक्षा के बीच सुपुर्द खाक किया जाएगा। पुलिस ने इसकी तैयारियां कर ली हैं। लोगों की भीड़ इकट्ठा ना हो, इसके लिए चकिया इलाके के आसपास और कब्रिस्तान के नज़दीक बैरिकेडिंग की गई है। बता दें कि UP ATS ने उमेश पाल हत्याकांड के इनाम घोषित था।